उत्तर प्रदेश में लोगसभा इलेक्शन 2024 के लिए पहले चरण में आठ लोगसभा सीट पर हो रहे चुनाओ के नामांकन की प्रक्रिया सुरू कर दी गई है महें भी मारवे चीफ चंसेखर आजाद का नामांकन दाखिल करने बिजनौर पहुंचे लोगसभा चुनाओ को लेकर नामांकन की प्रक्रिया सुरू हो गई है ऐसे में बिजनौर के नगीना लोगसभा सीट से आजाज समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी चंसेखर आजाद रावन को आज गुरुवार 21 माई को नामांकन करने पहुंचे पर किसी कारण वस उनका नामांकन नहीं हो पाया चंसेखर ने कहा कि नॉमिनेशन की मेरी आज ही इच्छा थी लेकिन सभी की इच्छाएं पूरी नहीं हो सकती आजाज समाजवादी के नेता चंसेखर ने कहा कि सरकारी तंत्रे ने आज नामांकन के लिए मना कर दिया